यह एक पिच्छे पास को यह हैंडाउ रखे लागी यह हैंडाउ रखे लागी अच्छा ओनलाइन बचे बिटा बटाएगा आपको इसमीन आवाज वीडियो खयर है जो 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 बचे ऑलाइन बेटा सोफार के लिए पीपल प्लीज कंफर्म इन दा चैट बॉक्स क्या आपको आवाज स्पिन वीडियो वगरा सब क्लियर है अच्छा जी अच्छा अब हम इदर आ रहे हैं दिस इस आर फर्स क्लास और उसमें ये एक हैंडाउट आपके पास होगा हैंडाउट नमबर वन सब्सक्राइब अब दो यहां पर आपको सबस्टाइब अच्छा यह दिखें दिस इस आ फर्स क्लास और अभी जो है पहली क्लास में यह जो भी हैंडाउट आपके पास हैंडाउट नमबर वन इस वी को बेटा भी हमने विस्कस करने हैं अच्छा इस हैंडाउट इस नोट दा पर्टिकुलर चैप्टर यह कोई पर्टिकुलर चैप्टर नहीं है और का यह पूरा ओडिट क्या आपके बस अच्छा इस हैंडाउट में आपको सबसे पहले बता देतों पेपर हमारा स्ट्रक्चर क्या है पेपर पैटरन के साथ-साथ ओडिट होता क्या है और इसका लेवल ओफ डिफिकल्टी अनलाइक बाकी के पेपर्स इसमें पचास नंबर तक का जो सवाल है वह आपको पहले से पता है कि कौन से टॉपिक्स चाहेगा किते नंबर का इसके बावजूद भी लोग कहते हैं मुश्किल है हाँ है उसके अपर बात करते हैं ऐसा क्यों है तो लेट्स टॉक अबाउट दिखें एक बात हम सबको पता है कि पेपर में आपके पास OT क्यूज होते हैं CR क्यों होते हैं तो पहले सबसे पहले सबसे पहले पेश पेपर इस्ट्रॉक्चर है कि पेपर पैटर्ण कैसे इसके बाद थोड़ा सा सेलेबस और यह हैंड आउट कि यह हैंड बहुत जाधा Inpoten है वहाइट क्यूंकि आप यह कोई चैप्टर ही नहीं आप यह संज़ें कि हर चेप्टर का हर चैप्टर का छोटे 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 edra जिमस्घ साथ यानिकि इस एस हैंड़ा के बाद कि इस हैंड़ाव के रहे आपको पता चलेगा कि वह तैस इस हैंडाप के बाद आपको एक्ट्वरी पता चलेगा कि और चाई चीज देगे सबसे पहला पॉइंट तो यहां पर आप चेक करें आपके पास पेपर इसमें सिंगल एमसी क्यू नहीं नहीं हैं इसमें आपके पास दो किसम के सेक्शन जैंट जिसमें कितने ओटी क्यू जै जी बटा कितने OTQs हैं? तीन OTQs और पर OTQ कितने मार्स हैं? वह ये पांच MCQs हैं जिसके आपके बाद दस नमबर होते हैं. पर OTQ 5 MCQs हैं और उसके बाद आपके पास यहां पर तीन OTQs हैं ना बिटा? कितने नमबर आपके पास? तीस यानि कि जो थर्टी मार्स हैं थर्टी मार्स ही आपके लिए क्या हैं आपे? केस OTQs जो के केस OTQs हैं उसके बाद आजएं नीचे बेटा पेपर स्ट्रक्चर में. नेक्स बेटा आपके पास हैं CRQs section B. एक CRQ कितने मार्स का है बेटा? 30 और 2 CRQs कितने मार्स के हैं? 20 यान के 40 नमबर होगे. Obviously, इसके आपके पास सब पार्ट्स होगे. क्या होगे बेटा? सब पार्ट्स. जैसे example, ये 30 नमबर का जो CR की हुए, इसमें पार्ट A होगा, पार्ट B होगा, पार्ट C होगा. ऐसे होगा. इस 30 नमबर की एक requirement तो नहीं आएगी. यानि के in short words, ये जो आप अच्छा, फिलाल में case OT की उसकी बात नहीं कर रहा. मैं बात किसकी कर रहा है इस बात? CR की उसकी. कितने marks से मिठा आपके पास? 70 marks. इसका मतलब 70 marks का आपको अपना answer क्या करना है? type करना है. You have to type it. ठीक है? You have to type it. इस 70, अच्छा, ये जो 30 नमबर है. What you believe? कि this 30 marks, क्या ये ज 30 marks है, उपर गें, क्या ये knowledge based है या case studies है? Case है. बेटा, ये क्या लिखा रहा है? तिरी OT की, वो OT की क्या होती है? Case study वाले है ना? तो 30 number क्या है? Case specific. एक चीज़ मैं आपको बता दू जरा. एक case है, उससे related 5 MCQs है. लेकिन 5 नहीं होगी. 3 या 4 case से relate करेंगी. एक या दो, पता नहीं. एक या दो knowledge. So keep it on safe side, आप ये समझ लें, कि इस 30 में से 20-22 number क्या है? 20-22 लगाले हैं. 20 लगालो चलो. और बागी जो 10 number है, वो क्या है? Knowledge. हटाएं इसको. सरे कौन से topics आएगा? सब बाद में, अभी कुछ नहीं. फिर उसके बाद बेड़ा, आपके पास 70 marks, जो कि आपको क्या करने है? तो इसका मतलब हमारे पास एक चीज़ की practice होनी चाहिए, डेवान से वो क्या है? टैपिंग की practice होनी चाहिए, ठीक है? इस 70 number में से, इस 70 number में से हो सकता है 10 से 15 number. कितने? 10 से 15 number. अगर मैं 10 assume करता हूँ, तो आपके पास 60 marks बन जाते हैं. अगर 15 assume कर रहा हूँ, तो पीछे कितने बन जाते हैं आपके पास? 55. इसका मतलब 55 से लेके 60 number. और ये, इतना हिस्सा case study है? और इतना हिस्सा आपके पास कहा है, बेटा? knowledge base. What do you mean by the term knowledge base? Knowledge base कहा है? अब ये मत बुलना से ratification, रटना नहीं है. ये, हाँ, मतलब ये simple है, explain this, एक definition है, explain this, define this, what are the benefits of this? मतलब इसका तालुक किसी case study से? किसी case studies का तालुक नहीं. ठीकिए, ये आपकी बास knowledge base है. बेटा, मैं चाहूँगा, सबसे बेने इसको copy करें. ये handouts आपके पास है, जिनके पास नहीं है, भी मिल जाते हैं. बेटा, ये आप पीछे पास कर लो, आपको दे रहाएं. हाँ, पीछे पास कर दूएं. ये अच् बेटा, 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 आपको मैं इस handout का भी link provide कर देता हूं, सबसे पहले. आप इस handout को जरा download कर ले बेटा. ये लिंक आपकी चैट पर आ गया है, आप उसको access करना. सब parts, मदब part A, part B इस तरह. बेटा. झाल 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 हम झाल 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 पर डा झाल झाल प्ट तो झाल आप प्रॉम यह फिल्ट ऐख झाल प्रूम प्रूश इस प्रूम पहले पॉर रिपर्फॉर्म वेट करना चला को बढ़ा कुछ भी बना डाकिमेंट जिस जो बनता है जैसे बंग रिकनसी लेशन बना ली चांड ली डेकंसिलेशन डिफेंट डॉक्प्थ को देखकर प्रिपेर करते हैं लो चेंट शवाट से सुनना आपने मुझे बना आपको दिया अब यह जमाग बराबर चलता है यह बराबर चलने को इस वर स्कूपिस ने बना आपको दिया आपने मुझे मैंदा इंस्पेक्शन ऑफ दोक्यूमेंट्स कि यह बढ़ तोटल बना था साथ सो नववे यह बी साथ सो नववे ुआ मैंने यह ईदाव कि डिया गिंगा तोड़ कितना रहे बोनों कितना फिर आपने ऑा ज्यापा देक्षानों दोंड़ा गड़िया आपने इसका सबस्क्राइब यह प्राप एकल दुबाया फिर इसका इसका सब्सक्राइब टोटल जन्य क्या 770 यह जो फिल भर कर रहे हो तो इस इस वाट रिक्दोलेट में अपने बोला इसे ट्राइल बैलेंस दो मैं ने का यह लो पड़ो कैच आपने ट्राइल बैलेंस देखा साइड पर रख दिया फिर आपने बोला आरेश बाइस से इन सब के सोर्च डॉक्युमेंट्स लाके दो जहरे अंदर बहुत सारी ची अब आप लोगों में खुद चार गंटे बैठ के ट्राइल बैलेंस बनाया और मेरे बनाएवे ट्राइल बैलेंस को फिर से उठाया और चेक किया यह तुमने वो काम जो मैं कर चुका था पिछले महीने वोट्स को उठागे तुमने क्या किया अब मेरा एक सवाद रुकेलकुलेशन में और री परफॉर्मेंस में ज्यादा टाइम कंसुमिंग क्या है ज्यादा तसलीक इसमें मिलेगी तेरी मर्जी ओडिटर तेरी मर्जी मतलब जज़्जमेंट मैं आपको एक मिसाल दूँ अभी मैं आपको कहा और यह मतलब इट वस्माट इना कॉमिक सेंस इट इस एर रियल थी में एक टॉपिक के डाउट करनेगा सोला नंबर की के स्टेड़ी इसके ओपर एक और का पहला काम क्या है शर्क करना अब आपके सामने अज्यूम करो दो सब्सक्राइब अब बच्चों ने बच्पन में पढ़ा है एंसी रेजिस्टर यह बटा कॉस्ट है एट हंड्रेट की डेपरिसेशन है हंड्रेट की नेट बुक वैल्यू है 700 रुपे की अगर मैंने कैलकुलेटर उठाया 800-100 किया कसम से अंसर 700 यह आएगा हाया ना तो आप तु यही बोलोगे सरहरी साथ की कैलकुलेशन तो ठीक है तो बेटा तुने चेक ही क्या किया था अगर आप रीपर्फॉर्म करते हैं क्या करते हैं तो तुम डेपरिसेशन खुद रेड्यूसिंग बैलेंस मेटेट से निकालते हैं पुरा का पूरा पूरा चेक होगा तो रीपर्फॉर्म नेंग से चेक होती है सब्सक्राइब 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 टोटल औफ सिगर्स इसको इसको एरो मार के लिए प्लस माइनस मल्टिप्लाइब इवाइट यह चीज़े चैक करना यह क्या है रिकल्कुलेट आया यह रिकल्कुलेट है यह रिकल्कुलेट है अब ने इवाइस चेक कर ली और फाइनल उसका जो टोटल लिखा है ट्राइल बैलेंस के अंदर यह कहीं भी बिलिंग के ओपर वह रिकल्कुलेट करोंगे ना वह क्या करोंगे रिकल्कुलेट सब्सक्राइब अच्छा जी बैटा रिकल्कुलेशन का मतलब बहुत है चेकिंग का लोगल और फिगर्स दूसरा का लिखा बैटा वाट इजरी पर्फॉमिस में क्या होता है यह नहीं कॉंसेट है मतलब प्रोसेस क्या वाट इस अप्सुलेट अच्छा कर रहा है वही काम अच्छा वही काम जो मैं कर चुका हूँ आप अपने हाथ से खुद्गर हो गए और मेरे बनाएवे काम से मैच कर अच्छा मैच नहीं कमते हो मैं आगे जाके लिखोंगा अभी तुमने बोल दिया जहां जहां तुम्हारा लफ्ज होना मैच करना मैच की जगा एगरी का लज़ लिखना क्या लिखना एगरी मतलब कुछ वर्डिंस का फर्क है वह खेर आगे जाके मतलब अभी के लिए बोल दुमने चाहिए चेक करना है तो मैटा री परफॉर्म का मतलब भी होता है के और बिटर इस परफॉर्मिंग दा स्वेंग बाइंसेल्फ भी हो गे आपके पास री पर फंट दे लास्ट वन इस दा right ओ दो ऑप्सरविश तर उप्सरविशटन गाधका जैडा ही रीदर अब्सरविशन और अब्सरवसिशन बिटर observation का मतलब क्यों है दिखें एक्जांपल एक्जांपल मैं आप से कहा रहा हूं रोड पार करके एक building construct हो रही है एक्जांपल ऐसे आपने बुले है मैं जाके देखूँगा ये तुम्हारा जाकर उस प्रस्ट को देखना क्या है इंस्पेक्शन आफ एसेट नहीं है एक में परेसुनने से उसमों इंस्पेक्शन आफ एसेट कहते हैं जो चीज जो एसे पढ़ावा हूं आप से कह रहा हूं इस प्रोजेक्टर का रिमोट ये टेबल पर पढ़ा है आप आपने देखने हाई ये क्या है इंस्पेक्शन आफ ऐसेट है किया इंस्पेक्शन आफ एसेट मैं आपसे बीड़ा यह मेरी चीजट पर हैंड़ पढ़ाए किसके लिये आप है आपको पता लगा है कि हारे सने जो है ना वो रूम नबर जीवन में F8 की क्लास कंड़ कर रहे हैं आप उधर से आए दर्वाजा खुला आके देख लिया आप टीचर है बच्चे बैटे हैं ये वो क्लास चल रहे हैं इन प्रोग्रेस हैं आके देख लिया ये क्या है observation, it is not inspection inspection का लव्ज यूज़ करते है किसी कागस के लिए या किसी acid के लिए मैंने आप से बुला रूम नंबर जीवन में जाएं वहाँ पे चार कुरसियां पड़ी है, पड़ी है कुरसियां, किसी को तंग नहीं कर रही तुमने जाके देख लिया कुरसियां चार हैं, what is this? inspection of फिर आपने बुला यार, रूम नंबर जीवन में कलर हो रहा है activity हो रही है तुम आए दरवाजा को ला देखा, कलर हो रहा है ये क्या क्या है? ये observation है नजर आ रहा है, दिख रहा है तुमें मैंने आपसे का, सामवे construction चल रही है तीन फ्लोर बन चुके, चौता में खान चल रहा है आपने का, अच्छा मैं जाके देख हो आप गए ये इदर इसी दूर गुल लगा के देख लिया आपने तो ये जब तुम आप क्लाइट में जाके बहुत सारी चीज़े अब्सर्फ करके हो पिटा क्या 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 अब्सर्फ करते हैं बाइद है भी कल्चर सिस्टम उनका वर्किंग पाट्रेंज उनके कंट्रोल्स उनके एसोपीज एसोपीज मींस क्या क्या करते हैं फिर क्लास में इदर आते हैं रूम चार्ट देखक लास में यह कि में रहां कि मुए सद्रख सकता है जो मिए ये हमारा एस ओपी है एस वी है एस इप्रोसीजर्व स्टेंडर्ड ओपरेटिंग प्रोसीजर्व। बाज लोग अभी भी समझते हैं सोपी का मतलब मास्ट लगाना होता है यह चीजों को जाकर आपने क्या करना है अब आज की क्लास यहीं तक अब पूरा पूरा रीकॉल मुझे पता है कौन सी चीज कब करा कितनी बतानी है सब पंस में तो आपके सवाल है को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है उस महतिल का नाम क्या है एजिए और जब एक और अपॉइंट हो जाता है तो आगे वो अडिट करते है जाहरे अडिटर है तो अडिट करेगा तो मतलब क्या है बिठा किसको चेक करना चीज़ करता है एक एक चीज़ चीज़ चेप्रों पर इसको अजो सेंपल पर यह नहीं सेंपल भी जो हम सेलेक करेंगे जाहरे को मतील लाइडम सेलेक करेंगे आया ना ओके फिर उसके बाद एक और अडिटर का काम है सच की तलाश जो शेर होल्डर के घर पे खबर पहुंच रही है ना फानेंचल स्टेट्मेंट की सूरत में उसमें जो लिखा है सच होना सब्सक्राहि इन इंटरनेशनल संडर्स ऑन अडिटर ऑड़ीट करते है फाइनेचल स्टेट्मेंट पे और उसके बाद.. अपनी गयरंट्पी नहीं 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 जा तों पिए अपना पिए अपने जितना देखा है ना मैंने देखा है मेरे मेरी राही है और उडिक का रूल क्या गूल्डन रूल क्या से बड़ा यह ने यह गलत बात हो गई दो ट्रस्ट वैरिफाइड कैसे वेरिफाइड करोगे कैसे वेरिफाइड करोगे एविडेंस नहीं बोलो पूरा इसका एक बात सर हम लोग प्रोसीजर लगा कर सबूत इगट्टा करके वेरिफाइड करें तो ऑडिटर भाई जो कर रहे है वो कह है जो हासल कर रहे है और उस एविडेंस की बुनियाद पर जो उसके शब्द निकल रहे है पीगे ले प्रोसीजर के अच्छन्स और टेकर काम एक्छन्स का रहो सीफ़ाइड पार्टी से किसी अविलेबन इंफर्मेशन को गन्फर्म करना एफ़ाइड अनालेटिकल अनलाइस करने के बाद जो चीज अन पैटरंड है क्या है एंट नॉर्मल अनुज्वल इस्टो उसकी इंवेस्टिगेट करना आई तरी इंक्वाइरी मैंने इंक्वाइरी नींस सवाल जवाब किस है आई फॉर इंस्पेंशनों डोगिमेंट कोई कावजाद देने ला भाई इंस्पेंशन ओपैसिट कोई पड़ावा एस्ट देखना और एक ओंग एक्टिविटी को देखना बिटा ऑब्सेवेशन जैना वह ते मिक में यह एक्टि आकर देख लिए यह क्या इंस्पेक्शन है वह अब्सर देशन है ना वह तो अब्सर देशन है बिटा यूँवार मॉनिक्रिंग और ओंग एक्टिविटी इस गोन अज़ा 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 ओगे री कैल्पलेट मींस इस गालेशन को चेक करना है बस इसमें प्लस माइनस डवाइट मैंटिप्लाइब पावर यह वह फाला ला दिंकाना लगा इधर तो आपने कैल्कुलेटर उठाया और यह चीज़े चेक लिए इस री काल्कुलेट इस प्रिप्रफॉर्म जो तुम्हें समझ में आदा है वो कर लेना री कल्पलेट यह री परफॉर्म जो ऑडिटर की मर्जी में है और ऑडिटर की मर्जी को मर्जी नहीं क्या बोलेंगे उसकी प्रोफेशनल जेज्जमेंट अच्छा अब बिटे जब सर से लेबर अब भी कर लें दो विड़ा सबसे पहले बता है आप लोग बीपी पी यह नहीं पहले तो बुख पढ़ते हो इसमें कुछ जैन्डरी ऐसे होगी जो गुख नहीं पढ़ते हैं और गोड़ते हैं कि सरह हमने बुख पढ़ी है ना का पढ़ी हो ने टेबल पर पढ़ी है पै अब इस अब इस अब इस तो इस टेडी मटीरियल इसक्यूज मी एसी से का जो इस टेडी मटीरियल बीटा बात नहीं करूंए फिसमें अब कि मैं अब लिए छोटी सी मिसाल दूँ चोटी सी मिसाल एक आइस ना आइस टू कहते हैं लुवर ओफ कोस्ट और अर्वी पर रिकॉर्ड करो मेरे खाल में बीपी इसमें भी यह लिक्खा होगा है यह ना जिस टीचर ने पढ़ा हुसने भी यह पताया होगा अगर आपने नोबिस किया है, क्या प्लान में कुछ डाग्राम्स बनाई है, एसी से मटीरियल में क्या है, देखा किसे है, कुछ किसी पेपर का देखा इस मटीरियल में, किसना बनाई है, बुलिट्स में, शॉर्ट वे में, कंसाइस में, जैसे रोड पर साइन बोड है, तो वहां पर लिकाए यह पीछ जा रहा है, अब लुकना लंबा थोड़ी लिखेंगे, वॉक त्री किलो मेटर्स अं देन टर्न लेफ्ट अबे भाई, इनी लंबी डिटेल, स तरीके से, इस तरीके से जो है न, वो, there is a difference, अपसा बाद, सर हम कौन सा पढ़े, मेरी बास सुनो, बेटा मैं, I have, I am giving no opinion, जिसको जो पढ़ना पढ़ने, लेकिन एच चीज मैं आपको मश्वरा देता हूँ, इस पढ़ना तो है, study material तो जाकर विजट करो, इसकी न, वो है, है, mcqs तो होंगी, यह plus material है, हमारे पास, एक, कैप्लान की किट की mcq होगी, एक bbp की होगी, यह तीसरी भी आदे, तो आपका जो practice, अच्छा paper में जाके न, आपको वाज़ा कि story नहीं सुना न, चीफ और confirmation, एफ और analytical procedure, वो भाई paper पूरा का पूरा application based है, उसके लिए maximum, असल चीज़ पता है क्या है, past papers, चाहिए, आपके पास यह चीज़ जो मैं कह रहा हूँ, जो आपके पास होनी चाहिए, and that is, कैप्लान की hard copy में, बाकी, बी पी पी किट, ले लो, सौफ में ले लो, हाग में लो, तुम्हारी मर्जी है, लेकिन कैप्लान की किट होनी कि उसकी पता क्या किया है, दोजार अठारा का सवाल उठाया, तेरा का सवाल उठाया, दोजार बाइस का सवाल उठाया, दर्स बार अच्छे-च्छे सवाल उठाया, kit बना दी, कैप्लान में सिर्फ एक काम किया है, अपने उसके ओपर सिर्फ कैप्लान लिखा है, क्या लिखा है, अंदर जो कुछ है ना, CRT की बात करो, MCQ की बात नहीं करा, तो वो अंदर जो CRT की और उसके answers नहीं किसके? PassMippers के, जबकि BPP में, PassMippers नहीं अब उनके writers नहीं लिखे, I suggest आपने अपना answer examiner को देना है, तो शुरू सही examiner की तरहा लिखना आपको सिखाऊँगा and so the answer you will be finding so that is the only difference you have to take kaplan की kits और book जो भी लेनी है लेलो लेकिन study material को देखना जुरूर है अच्छा और तीस्वी बात Monday Wednesday Friday Friday तो ज़र है अब जुम्हे की नमाज के बाद यूती क्लास तीन से छे मंदे वैडने से बारा से तीन और Tuesday या थस्जे को जो चौती क्लास होगी वह मैं आपको अगले आपको बता दूँगा अभी फिलाल उसका टाइम वह सैट हो रहा है मंदे बारा से थी और एक और काम फैट जो रिलाक्स जल्बी क्यों है पब्लिक को आपने इटम ममनाने जाके उसकी रखवाली करनी है बैटो बेंगे बैटो तो जब तक एक बैट सब्सक्राइब यह पूरी बात होगी चुटी होगी फिर उटना मंदे वैडने से हर क्लास का काम नहीं क्लास में आने से पहले रिवाइज होना चाहिए मनलब तू डेट सब्सक्राइब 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 करो जिसका तुम्हें यकीन है कि उससे नहीं पढ़ा हो ताकि आपको कोई साथी मिले दूखदर शेर चले वाई तो मुटिवेशन मिलती है मैं दुनिया में अकेला है चला मेरा स्रीयों मंडे बारव भजे अल्ला हाफिश था ओके जाएगी वह कहा है निस्का है अटाइने ची बड़े दर रखो तीन होंगी न परभी शब्सक्राइब के आपके पोडली होगी माई एसी से लॉग इन करे कि अल्या открыться लुग में झाला उपके वह कुदित मैं वह करे है अजय को था